तो my dear student, ये है इसी वर्ष 2024 का BA 5th semester geography का फर्स्ट पेपर। तो जिन जिन भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज में आने वाले हमारे स्टूडेंट की परीक्षाएँ लगी हैं जियोग्राफी यानी कि भूगोल की, और वो BA 3rd year के BA 5th semester के स्टूडेंट हैं, उनको ये वीडियो ज़रूर से ज़रूर देखनी चाहिए, क्योंकि इस वीडियो से आपको काफ़ी हेल्प मिलेगी। सबसे पहले तो आपको पता चलेगा कि BA 5th semester में जियोग्राफी का पेपर कैसा आएगा, क्वेश्चन पेपर कैसा आएगा, उसमें किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, और ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन हैं जो इस बार आपकी परीक्षा में आएंगे ही आएंगे, ठीक है, और कौन से ऐसे क्वेश्चन जो परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं। तो इन सभी के बारे में जानकारी मिलेगी। तो वीडियो को बिना देरी के वीडियो को हम शुरू करेंगे। प्रूफ के तौर पे सबसे पहले आप लोग देख लीजिए, ये video BA BSc BCom के 3rd year तृतीय वर्ष वाले स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण है, जो BA 5th semester के हैं। वर्ष देख लीजिए 2023-24 का पेपर है, सब्जेक्ट जियोग्राफी है, फर्स्ट पेपर है, और 5th semester में हर सब्जेक्ट के दो पेपर होते हैं, आप सभी को मालूम ही है। और जो फर्स्ट पेपर है इसका नाम है रीजनल जियोग्राफी यानी कि क्षेत्रीय भूगोल, यानी जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो क्षेत्र में जो भूगोल है उससे संबंधित आएंगे। तो भूगोल के बारे में आपको जानकारी है ही, भूगोल किसे कहते हैं ये आप सभी को परिचित है ही। सुन लीजिए भूगोल के बारे में। तो भूगोल एक विज्ञान है, ठीक है। भूगोल क्या है? एक विज्ञान है, इसके माध्यम से पृथ्वी के ऊपरी स्वरूप का जानकारी, ऊपरी स्वरूप का ज्ञान मिलता है। जैसे कि मैं आपको बता दे रहा हूँ, ठीक है, समुद्र हो गया, नदी हो गई, पहाड़ हो गए, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज, झील हो गया, वन हो गया, जल हो गया, वनस्पतियाँ हो गई, बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ओर, जो कि आपकी परीक्षा में कौन-कौन से ऐसे क्वेश्चन हैं जो इस बार आएंगे और जो ऐसे कौन-कौन से क्वेश्चन जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं। और यहाँ पर लिखा है सबसे पहले खंड आ आएगा, उसमें आपको अति लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और अति लघुत्तरीय क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। उत्तर देने से पहले कुछ दिशा निर्देश दी जाती है कि कितने क्वेश्चन करना, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, आपको पढ़ लेना है, देन क्वेश्चन की ओर आना है। तो पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि दक्षता समता बहस के बारे में बताइए। ये क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इसे इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है, बहुत कम आया है पिछले वर्षों में। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक विकास यानी कि सोशल डेवलपमेंट। सोशल डेवलपमेंट एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है जिस पर परीक्षा में कई बार प्रश्न आया, इसको जरूर नोट कर लीजिए, 100% इस बार आपकी परीक्षा में फंसेगा, नोट कर लीजिए तुरंत के तुरंत, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएंगे, कौन-कौन से परीक्षा में बार-बार रिपीट हो रहे हैं, इस बार भी आएंगे। बाकी हमारी जब अन्य वीडियो आएंगे उसमें इन सभी का क्वेश्चन भी होगा और उसका उत्तर भी हम आपको नोट्स सहित पीडीएफ के तौर पे प्रोवाइड करेंगे, ठीक है। सिर्फ इस वीडियो में जानिए कि मॉडल पेपर किस पर किस प्रकार का आता है, किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, ऐसे कौन से क्वेश्चन जो बार-बार रिपीट हो रहे हैं इस बार, और जो क्वेश्चन इस बार आपकी परीक्षा में आ रहे आने वाले हैं उनके बारे में जानकारी, ठीक है। तो दूसरा अगला क्वेश्चन है कि प्रदेश, प्रदेश भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार रिपीटेड है, तो इसको भी नोट कर लीजिए, आएगा, ओके। अगला है कि विकास ध्रुव क्या है। ये क्वेश्चन आता है लेकिन बहुत कम आता है, तो आपके पास समय है तो इसको तैयार करें, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। और इन सभी का उत्तर कहाँ पर मिलेगा, कैसे मिलेगा, इसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे, ठीक है। हमारा उद्देश्य यही है आपको वही सारे क्वेश्चन बताने का प्रयास करना जो आपकी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है और आने की संभावना है।
अगला प्रश्न है कि संक्रमण मेखला क्या है, ये क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरणीय विकास, ठीक है, एनवायरमेंटल डेवलपमेंट, जो कि महत्वपूर्ण प्रश्न है, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि प्रश्न फंसेगा फंसेगा, ठीक है, ओके, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि मानव निर्धनता सूचकांक के बारे में बताइए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन सेम टू सेम आने की सत्तर प्रतिशत ही उम्मीद है, बाकी मानव निर्धनता फिर क्वेश्चन आ सकता है, ठीक है। तो क्वेश्चन आ भी सकता नहीं भी आ सकता, फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन है, तरीके से मान लीजिए सेम टू सेम, ठीक है। और बाकी मानव निर्धनता फिर क्वेश्चन तो फंस सकता है। अगला क्वेश्चन है कि विकसित अर्थव्यवस्था यानी कि डेवलप्ड इकोनॉमिक्स, तो विकसित अर्थव्यवस्था का मतलब हो ये हो गया कि जो फाइनेंशियल चीज़ें होती हैं उनका इम्प्रूवमेंट और डेवलपमेंट, विकसित होना, ठीक है। ये भी आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, पक्का फंसेगा, नोट कर लीजिएगा। और अगला क्वेश्चन है आर्थिक नियोजन, इकोनॉमिक्स प्लानिंग, यानी कि अगर आप कुछ भी अपना भाई बिजनेस खड़ा कर रहे हैं या फिर आप लोग किसी भी क्षेत्र में आगे जा रहे हैं, वो क्षेत्र पैसे से जुड़ा होना चाहिए, ठीक है, तो उसको कहा जाएगा इकोनॉमिक्स प्लानिंग यानी कि आर्थिक नियोजन। जैसे कि हम कोई फैक्ट्री ओपन करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो उसकी हम प्लानिंग करेंगे क्योंकि उसमें बहुत सारे खर्चे आएंगे, ठीक है, बहुत सारे खर्चे आएंगे भैया, वो कंपनी कैसे बनेगी, उसको उसमें सामान कैसे ख़रीदा जाएगा, उसमें सप्लाई कैसे होगी, बहुत सारी चीज़ें उसमें आती हैं। क्या इकोनॉमिक्स प्लानिंग जिसको बोलते हैं, यानी कि उसमें जो खर्चे आते हैं उनका पहले तो प्लानिंग की जाता है, नियोजन किया जाता है, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्न है। और अगला तो पक्का आएगा ही आएगा, जो कि क्वेश्चन है कि क्षेत्रीय संतुलन, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है जिसको रीजनल बैलेंस बोला जाता है, महत्वपूर्ण प्रश्न है, फंसेगा पक्का, नोट कर लीजिए, हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, ये दोनों हंड्रेड परसेंट वाले क्वेश्चन, ठीक है। तो इस प्रकार के दस या फिर पाँच अति लघुत्तरीय में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, अलग-अलग यूनिवर्सिटी पर डिपेंड करता है, लेकिन जो क्वेश्चन होंगे वो सिमिलर होंगे जहाँ जहाँ पर परीक्षाएं क्षेत्रीय भूगोल की होने वाली, यानी कि रीजनल ज्योग्राफी की, उन सभी भारत के सभी स्टूडेंट के लिए महत्वपूर्ण वीडियो है, ठीक, ठीक है। चलिए अब आ जाएंगे हम खंडवा की ओर। खंडवा में आपको लघुत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, ठीक है, ये आपको ध्यान देना है। और उसके बाद इसमें दिशा निर्देश दी जाएंगी, कितने क्वेश्चन करना है, उसका उत्तर कितने शब्दों में लिखना है, ये आपको पढ़ लेना है, फिर आपको क्वेश्चन की ओर बढ़ना है, इस बात को ध्यान रखना है। तो लघु उत्तरीय का पहला, पहला प्रश्न है कि प्राचीन भारत में प्रादेशिक नियोजन की व्यवस्था, ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, यानी कि पहले के समय में प्राचीन यानी कि पुराने के समय में भारत में प्रादेशिक यानी कि रीजनल प्लानिंग कैसे की जाती थी, उसके बारे में एक्सप्लेनेशन करना है, व्याख्या कर लिखना है। तो नब्बे प्रतिशत उम्मीद है प्रश्न फंसेगा फंसेगा, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। और इसका उत्तर कहाँ पर मिलेगा उसकी भी जानकारी हम आपको दे देंगे अभी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि रोस्टो के आर्थिक विकास मॉडल की विवेचना कीजिए। रोस्टो एक प्रमुख विद्वान हैं, इनके अनुसार आर्थिक विकास यानी कि जो इकोनॉमिक्स ग्रोथ होती है उसके सिस्टम क्या है, मॉडल क्या है, इन्होंने किस प्रकार के मॉडल प्रस्तुत किए हैं, ठीक है, इकोनॉमिक्स ग्रोथ के लिए, उसके बारे में लिखना है। हालांकि ज़रूरी नहीं कि रोस्टरो के हिसाब से आए आर्थिक विकास मॉडल के बारे में बताइए। ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि आर्थिक विकास मॉडल की विवेचना कीजिए, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ये क्वेश्चन आ सकता है और नहीं भी आ सकता, फिफ्टी फिफ्टी वाला क्वेश्चन है। अगला कि प्रादेशिक परिसीमन की व्याख्या कीजिए, ये भी क्वेश्चन बहुत कम आता है तो आप इस पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं इसको। अगला है कि संप्रेषित विकास की अवधारणा की व्याख्या कीजिए, ये भी क्वेश्चन बहुत कम उम्मीद है आने की, ठीक है। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण है आप लोगों के समस्त, लिखा है कि भारत में बहुस्तरीय नियोजन अवधारणा की व्याख्या कीजिए, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साबित हो सकता है आपके एग्जाम के लिए, हंड्रेड परसेंट उम्मीद है फंस जाएगा, ठीक है। अगर क्योंकि पिछले वर्षों में पूछे गए थे क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन कि आर्थिक विकास के संकेतकों की व्याख्या कीजिए, ये आप सभी के लिए सत्तर प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, तीस परसेंट उम्मीद नहीं है कि आएगा, बल्कि सत्तर प्रतिशत उम्मीद है कि आ सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन की अल्प विकास की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन आप सभी के लिए अस्सी प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, बीस परसेंट उम्मीद नहीं है कि नहीं आएगा, बाकी अस्सी प्रतिशत उम्मीद है आएगा, क्योंकि कई बार परीक्षाओं में फंसा है और कई बार नहीं भी आया है, उसके बिहाफ पे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन की भारत में प्रादेशिक विषमता की अवधारणा की व्याख्या कीजिए। तो भारत में प्रादेशिक जो विषमता है, ठीक है, इसके बारे में लिखना, ये भी आपको देखने को मिल सकता है, कई बार आ चुका है क्वेश्चन, नोट कर लीजिए इसको भी, ठीक है। अब आ जाएंगे हम खंडसा की ओर। खंडसा में आपको दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिनको आप लोग विस्तृत उत्तरीय बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की ओर, और इसमें भी पूरी दिशा निर्देश दी गई हैं कि कितने क्वेश्चन करना है। हिंदी में भी दिया होता है, इंग्लिश में दिया होता है, जो आपको परफेक्ट लगे उसी में आप लोग पढ़ लीजिएगा और समझ लीजिएगा, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि भैया दो प्रश्नों को उत्तर देना दीर्घ उत्तर में, और पाँच सौ शब्दों में प्रति प्रश्न का उत्तर देना है, और प्रति प्रश्न का उत्तर देने पे दस नंबर मिलेंगे, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। तो पहला प्रश्न है दीर्घ उत्तरीय का कि पेरोक्स के ध्रुव वृद्धि सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। तो पेरोक्स एक प्रमुख विद्वान है, इनके अनुसार ध्रुव वृद्धि सिद्धांत की व्याख्या करना। हालांकि क्वेश्चन मेरे अनुसार उम्मीद नहीं है कि आएगा, बहुत कम उम्मीद है कि आएगा, इग्नोर कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रादेशिक विकास में पंचवर्षीय योजना की भूमिका की व्याख्या कीजिए। तो पंचवर्षीय योजना जो गवर्नमेंट बनती पाँच साल के लिए, वही पंचवर्षीय योजना के बारे में बताया गया है। तो प्रदेश या कोई भी भाई प्रदेश है, कोई भी राज्य है, ठीक है, उसमें जो पंचवर्षीय योजना आती है, ठीक है, उसका क्या योगदान है प्रदेश के विकास में के लिए। तो भाई कोई सरकार आती है तो प्रदेश में रहने वाले जो आम जनता है उनका विकास के लिए उपलब्ध समस्याएं जो हैं उनके निवारण करना, उनकी समस्याओं को ध्यान में रखते हुए योजनाओं को बनाना, ठीक है, उनकी ज़रूरत संबंधी प्लानिंग करना, तो ये सब जो है वो एक अच्छी जब सरकार बनती है, ठीक है, तो इन सभी के बारे में सोचती है। तो अगर आज इंसान खुश रहेगा, समाज खुश रहेगा, सोसाइटी खुश रहेगी, तो सिंपल सी बात है कि जो प्रदेश है, राज्य जो है वो विकास करेगा, ठीक है, और लोगों को रोज़गार मिलेंगे, लोगों को बिजनेस करने का मौका मिलेगा, तो वो प्रदेश ज़रूर बढ़ेगा, ठीक है। तो इसीलिए कहा गया है कि जब भी कोई सरकार बनती है पाँच साल के लिए, पाँच साल के लिए, तो उसका क्या योगदान होता है किसी भी प्रदेश के विकास में, ठीक है, विकास के लिए।
ओके, भारत में। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, नोट कर लीजिएगा, उम्मीद है फंसेगा। अगला प्रश्न है कि प्रादेशिक नियोजन की परिभाषा देते हुए उसके उद्देश्यों की विवेचना कीजिए। ये क्वेश्चन प्रादेशिक नियोजन वाला है, देखिए अतिरिक्त उत्तर में पूछा गया था और देख लीजिए दीर्घ उत्तर में पूछा गया। मतलब कि अगर आप रीजनल प्लानिंग करेंगे, मतलब प्रादेशिक नियोजन, मतलब कि प्रदेश को अच्छा बनाने के लिए विकास अच्छे से हो, ठीक है, उसको बनाने के लिए आपको पहले तो प्रादेशिक नियोजन यानी कि पहले प्लानिंग करनी पड़ती है, ठीक है। तो इसकी परिभाषा देना है और प्लस इस प्रादेशिक नियोजन यानी रीजनल प्लानिंग के उद्देश्य क्या है उनके बारे में लिखना है। हंड्रेड परसेंट फंसेगा, ये बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार आ भी चुका है, तो नोट कर लीजिएगा, फंसेगा, ठीक है, नोट कर लीजिए। अगला प्रश्न है कि नियोजन प्रदेश की परिभाषा क्या है। नियोजन प्रदेश की यानी कि जो आ, मतलब कि एक प्लानिंग रीजनल जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है, प्लानिंग रीजन, यहाँ पर राज्य की बात हो रही है, नियोजन प्रदेश, नियोजन प्रदेश की परिभाषा क्या है और इसके प्रकारों की व्याख्या कीजिए। हमेशा तो नहीं आता, लेकिन उम्मीद है कि बार फंस सकता है, तो सत्तर प्रतिशत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये रहा पूरा का पूरा model paper, question paper B A fifth semester geography का फर्स्ट पेपर। ऐसे ही क्वेश्चन पेपर, मॉडल पेपर आपकी परीक्षा में भी देखने को मिलेगा जब भी आप देने जाएंगे। कुछ इसी प्रकार के क्वेश्चन भी होंगे। मैं ये नहीं कहूँगा कि सारे के सारे यही प्रश्न आएंगे, लेकिन मैं इतना ज़रूर बोलूँगा कि इसमें से कई सारे क्वेश्चन आपको आपकी परीक्षा में देखने को मिलेंगे। कुल मिला के अगर सिंपल शब्दों में या फिर साफ शब्दों में बोला जाए तो आपका जो पचहत्तर नंबर का पूर्णांक होता है, ठीक है, पचहत्तर नंबर का जो पूर्णांक होता है उसमें से आप लोग इस मॉडल पेपर से या फिर आपकी जब परीक्षा होगी उसमें से पचहत्तर में से कम से कम की बात करूं तो आप लोग आसानी से पच्चीस से तीस नंबर ले आएंगे। पच्चीस से तीस नंबर के जो क्वेश्चन है कम से कम इस मॉडल पेपर से ही आपकी परीक्षा में आएंगे। इस बात को जरूर नोट कर लीजिएगा। तो इतनी आप हेल्प हो जाएगी, जो जो मैंने क्वेश्चन बताया इनको तैयार कर लेंगे। तो बाकी इन सभी का जो उत्तर है आपके पास बुक सीरीज है, क्वेश्चन में आएंगे तो उसमें से पढ़ें, अगर नहीं है तो गूगल बाबा जिंदाबाद है, इंटरनेट सर्च के मोबाइल में सर्च कर लीजिएगा प्रश्न, या फिर डालिएगा क्षेत्रीय संतुलन क्या है, उत्तर आ जाएगा, पढ़ लीजिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। जब भी आपके पास समय मिलता रहे तो आप गैलरी में जाके सभी प्रश्नों का उत्तर तैयार करते रहिएगा। कम से कम तीन से चार बार पढ़ेंगे, पाँच बार पढ़ेंगे, तभी आपको वो तैयारी मिलेगी या फिर आप तैयारी कर पाएंगे। एक ही बार पढ़ने से, एक ही बार समझने से हर चीज़ समझ में नहीं आती, वरना एक साल का जो कोर्स होता है, छः महीने के जो सेमेस्टर एग्ज़ाम होते हैं, ये हर महीने न करा दिया जाए, ठीक है, तो इसलिए तैयारी में टाइम लगता है, इसलिए ये सब छः महीने पे कराया जाता है पेपर, और इस बात को ध्यान रखेंगे। इसमें मॉडल पेपर, आ, ये मॉडल पेपर आप लोगों के लिए मैंने प्रस्तुत किया है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। कोई क्वेश्चन है ज़रूर पूछें, और ये आपका अपना ही चैनल success2u है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मिलते हैं आपको एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।